Hello guys, my name is Nisha Saini and welcome to literaryheart. So guys, आज जो मैं आपको वीडियो दे रही हूँ, आज की ये जो वीडियो है इसमें हम Geoffrey Chaucer को डिस्कस करेंगे। जो Geoffrey Chaucer है वो इस एज में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस एज का नाम ही आपके आ, इस ये जो एज है इसका नाम ही है the age of Chaucer. So title से ही आप पता कर सकते हो कि ये जो एज है इसमें जिसका नाम ही एज ऑफ Chaucer है, सो Chaucer कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्लेस यहाँ पर रखते हैं। इस एज में सिर्फ एक ही सबसे इम्पोर्टेंट राइटर हुए थे और वो है Geoffrey Chaucer. इनके अलावा जितने भी राइटर्स हैं वो सब या फिर जितने भी पोइट हुए हैं वो सब इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं जितने कि Chaucer हैं। वो एक हम माइनर राइटर उनको कंसीडर करते हैं। सो, ये जो एज है ये सिर्फ Chaucer के नाम से इसीलिए जानी जाती है क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट जो इनका वर्क था वो था canterburytales. सो इन्हीं वर्क्स के कारण और भी इनके वर्क हैं लिखे हुए, उनके कारण इनको एक बहुत ही आ, इन इन्होंने अपने टाइम में बहुत ही प्रेज और अपने टाइम के बाद भी इनको बहुत ज़्यादा प्रेज किया गया। सो, आज मैं आपको सिर्फ Geoffrey Chaucer की लाइफ के बारे में ही बताऊंगी, क्योंकि इनके इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे तो ही ये अच्छा रहेगा। आज की जो वीडियो है वो मैं net NTA NET point of view से ही आपको करा रही हूँ। जितनी भी ये हमने हिस्ट्री शुरू की है ये NTA NET के पॉइंट ऑफ व्यू से ही है। सो, अब जो Geoffrey Chaucer हैं इनकी लाइफ को पढ़ना उतना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जितना कि इनके वर्क्स को पढ़ना है। सो, आज की वीडियो में हम सिर्फ इनकी लाइफ को कवर करेंगे। इनकी लाइफ में जो इनकी लाइफ को थ्री पीरियड्स में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट पीरियड, सेकंड पीरियड और थर्ड पीरियड। सो उन पीरियड्स को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। इसके बाद इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट राइटर्स ने या क्रिटिक्स ने Geoffrey Chaucer के बारे में क्या कमेंट किया है, क्या उनको बोला है, वो भी हम आने वाली वीडियोस में ही कवर करेंगे। सो, अब हम इनकी लाइफ से शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले है हमारा कि Geoffrey Chaucer जो हैं वो कब पैदा हुए और कब उनकी डेथ हुई। सो, इनके जो पैदा होने के बारे में एग्जैक्टली कोई ईयर नहीं है हमारे पास, इनको लेकर बहुत ही कन्फ्यूज़न है, कोई एक एग्जैक्ट नहीं है। कोई कहता है कि ये 1340 में बॉर्न हुए थे, कोई कहता है कि ये 1343 में बॉर्न हुए हैं, कोई 44 भी बताते हैं। बट एक जो स्टैंडर्ड ईयर आज के टाइम में हम कंसीडर करते हैं इनकी लाइफ का कि जब ये बॉर्न हुए थे वो था हमारा 1340। 1340 में ये बॉर्न हुए थे और 1400 में इनकी डेथ हो गई थी। सो, आगे क्या है कि born in 1340 in vintnersstreet London कि ये 1340 में पैदा हुए थे। अब ये कहाँ पे पैदा हुए थे? vintnersstreet लंदन में पैदा हुए थे। सबसे पहले तो आपको vintnersstreet के मैं बारे में एक्सप्लेन कर देती हूँ। vintnersstreet किसको बोलते हैं? एक ऐसा प्लेस जहाँ पर जो वाइन है उसका व्यापार किया जाता है। ऐसी जगह जहाँ पर जो वाइन है उसको बेचा जाता है, खरीदा जाता है, मतलब कि वाइन का व्यापार किया जाता है, उसको हम बोलते हैं विंटनर स्ट्रीट्स। सो आगे जो है इनके जो फादर थे, जो Chaucer के फादर थे, वो एक बहुत ही प्रोस्पीरियस मर्चेंट वाइन, वाइन मर्चेंट थे। सो, वो क्या करते थे, जो किंग थे उस टाइम पे एडवर्ड थ्री, वो उनको वाइन भी आ, दिया करते थे, उनको वाइन सप्लाई किया करते थे। और उसी का फ़ायदा उठाकर जो Chaucer के फादर हैं उन्होंने Chaucer को रॉयल नोटिस में वो लेकर आए और वहाँ पर उनको आ, वहाँ पर रॉयल रॉयल नोटिस में लेकर आए और राजा के अंडर ही उनको काम भी दिलवा दिया। सो, आगे क्या हुआ, एट अ यंग एज, आगे क्या है कि जो Chaucer हैं served as a page to Elizabeth, daughter in law of Edward three and wife of Lionel. मतलब क्या हुआ कि जब जो Chaucer थे वो बहुत ही छोटे थे, वो बहुत ही यंग एज में ही जो Chaucer थे उन्होंने एलिजाबेथ के यहाँ पर नौकरी करनी शुरू कर दी थी एज अ पेज। पेज का मतलब क्या होता है? servant या फिर नौकर हम बोल सकते हैं। कि जब जो Chaucer थे वो बहुत ही छोटे थे तो उन्होंने एलिजाबेथ के यहाँ पर एक पेज की जॉब करनी शुरू कर दी थी, एज अ servant उन्होंने एलिजाबेथ को सर्व करना शुरू कर दिया था। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि एलिजाबेथ कौन है? जो उस टाइम के राजा थे एडवर्ड थ्री। एडवर्ड थ्री की जो डॉटर इन लॉ है, एडवर्ड थ्री की डॉटर इन लॉ है एलिजाबेथ और वाइफ ऑफ लायनल। लायनल थे वो एडवर्ड थ्री के सन थे और एडवर्ड थ्री की जो डॉटर इन लॉ थी वो कौन थी? एलिजाबेथ। मतलब कि जो Chaucer हैं वो एलिजाबेथ के यहाँ पर पेज की एज अ पेज सर्व कर रहे थे। सो, उसके अलावा और क्या था कि इस टाइम में एक कन्वेंशन होता था, एक परंपरा थी कि जो भी मिडिल क्लास घराने से लोग हैं, मिडिल क्लास के जो बच्चे हैं वो अपने बच्चों को, मिडिल क्लास के जो लोग हैं वो अपने बच्चों को रॉयल सर्विसेज में रखेंगे, राजा के यहाँ पर नौकरी के लिए रखेंगे ताकि उनकी जो कोर्टली एजुकेशन है वो वो प्राप्त कर सके, ताकि उनकी जो प्राइमरी एजुकेशन है, जो एजुकेशन वो लेना चाहते हैं वो कोर्ट के थ्रू उनको दी जा सके। सो, इसी तरह जो Chaucer थे Chaucer ने अपनी जो प्राइमरी एजुकेशन थी वो कोर्ट में प्राप्त की थी। कोर्ट से उन्होंने प्राइमरी एजुकेशन ली और कोर्ट में ही उन्होंने French और लैटिन लैंग्वेज को सीखा था। सो, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि वो कहाँ पर सर्व करते थे और उन्होंने French और लैटिन लैंग्वेज कोर्ट में ही सीखी थी। हालांकि जो Chaucer थे उनको लैटिन लैंग्वेज भी आती थी, उनको French लैंग्वेज भी आती थी, बट फिर भी उन्होंने अपने वर्क के लिए कौन सी लैंग्वेज को चूज़ किया था? English लैंग्वेज को चूज़ किया था। जो Chaucer थे वो हमेशा ही English लैंग्वेज में लिखते थे और Chaucer के English लैंग्वेज में लिखने के कारण ही आगे जाकर 1362 में जो English थी उसको एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज बना दिया गया था, उसको लैंग्वेज ऑफ लो कोर्ट बना दिया गया था। सो, आगे हम मूव करते हैं। आगे क्या है कि in 1359 Chaucer accompanied Lionel on a military campaign to France. मतलब क्या हुआ कि अब जब बात करेंगे 1359 की, 1359 में अब जो Chaucer थे वो कितने साल के हो गए थे? 19 साल के हो गए थे। कि 1359 में जो Chaucer थे उन्होंने एक मिलिट्री कैंपेन था फ्रांस के, फ्रांस का एक मिलिट्री कैंपेन था, उसमें लायनल के वो साथ गए थे। मतलब कि 1359 में जो Chaucer थे वो फ्रांस चले गए थे। फ्रांस किस लिए गए थे? जैसे कि मैंने आपको पहले हंड्रेड ईयर वॉर एक्सप्लेन किया था, उस टाइम पे फ्रांस के और इंग्लैंड के बीच में हंड्रेड ईयर वॉर चल रहा था। सो इसीलिए जो, आ, आ, जो ये थे Chaucer थे, इनको मिलिट्री कैंपेन पे फ्रांस जाना पड़ा। और जब ये फ्रांस गए तो उस टाइम पे वहाँ पर फ्रांस में जो Chaucer थे उनको अरेस्ट कर लिया गया, उनको बंदी बना लिया गया, प्रिजन में उनको रखा गया। जब उनको प्रिजन में रखा गया तो उस टाइम पे जो एडवर्ड थ्री थे, एडवर्ड थ्री ने क्या किया, रैंसम देकर Chaucer को आज़ाद कराया था प्रिजन से। सो, अब यहाँ से जो Chaucer हैं उनकी वैल्यू का पता लगता है कि जो Chaucer थे वो रॉयल फैमिली के लिए कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे कि एडवर्ड थ्री ने खुद रैंसम देकर, फिरौती देकर जो Chaucer थे उनको प्रिजन से बाहर निकाला था, उनको प्रिजन से आज़ाद कराया था। सो, उसके बाद क्या हुआ था कि जैसे ही जो Chaucer थे वो प्रिजन से बाहर आए, प्रिजन से रिलीज हुए, तो उसके बाद क्या हुआ कि जो Chaucer थे, Chaucer transferred to king's own service and get the rank of esquire. कि जैसे ही जो चौसर थे वो आ, जेल से बाहर निकले, प्रिजन से बाहर आए, तो उसके एग्जैक्ट बाद ही जो चौसर थे उनको राजा ने अपनी सर्विस में ले लिया। पहले वो किनको सर्व करते थे? एलिजाबेथ को सर्व करते थे, बट उसके बाद प्रिजन से बाहर आने के बाद राजा ने उनको सीधा अपनी सर्विस में ले लिया और उनको एक रैंक दिया। उस रैंक का क्या नाम था? एस्क्वायर। एस्क्वायर का रैंक उनको दे दिया। सो, जब जब इनको एस्क्वायर का रैंक मिला उसके बाद क्या हुआ, एडवर्ड थ्री थे जो, उन्होंने आगे जाकर चौसर को काफ़ी सारे डिप्लोमेटिक मिशंस के को पूरा करने के लिए फ्रांस भेजा। आ, उनको फ्लोरेंस भी भेजा गया, उनको जेनोआ भी भेजा गया, काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे वो आ, इनको चौसर को भेजा करते थे एडवर्ड थ्री। सो जब वो ट्रैवल कर रहे थे, वो फ्रांस गए, फ्लोरेंस गए, जेनोआ गए, काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे गए, तो वहाँ पर जाकर ट्रैवल के टाइम में चौसर को जो चौसर कुछ एक राइटर्स थे उस टाइम के, उनसे कुछ एक ऑथर थे, उनसे वो एक्वेंटेड हुए। वो जो राइटर्स थे वो उनके संपर्क में आए, मतलब कि उनके वर्क्स पढ़ने का मौका मिला चौसर को। और वो राइटर कौन कौन से थे, जैसे कि दांते हो गए, बोकैशियो हो गए एंड फ्लोइज फ्लोइजार्ट और फ्लोइजार्ट हो गए। ये तीन जो पर्सन थे, ये तीन जो ऑथर थे, दांते, बोकैशियो एंड फ्लोइजार्ट, इन लोगों ने जो इनकी चौसर के जो वर्क्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है। चौसर के वर्क में दांते, बोकैशियो के डिस्क्रिप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। सो, ये आपको ध्यान में रखना है कि दांते, बोकैशियो एंड फ्लोइजार्ट ऐसे ऑथर थे जिन्होंने चौसर को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया था और बाद में इन्हीं वर्क्स से इंस्पिरेशन लेके, इन्हीं वर्क्स से प्रेरित होकर जो चौसर थे उन्होंने अपने वर्क्स को लिखा था। सो ये चीज़ बड़ी ही इम्पोर्टेंट है, ये आपने सबने याद रखनी है। सो अब हम आगे मूव करते हैं। आगे हमारा क्या था कि in 1366 Chaucer married Philippa de Roet who was lady in waiting to Queen Philip. मतलब क्या हुआ कि अब 1366 आ गया था। 1366 में जाकर जो चौसर थे उन्होंने शादी कर ली। शादी किनसे की उन्होंने? फिलिप फिलिपा डे रोइट नाम की एक लड़की थी, फिलिपा डे लोइट से उन्होंने शादी कर ली। अब फिलिपा डे लोइट कौन थी? जो क्वीन फिलिप थी वह क्वीन फिलिप की लेडी इन वेटिंग थी। लेडी इन वेटिंग का मतलब क्या होता है कि जब रानी कोई आदेश देगी तो उनके आदेश को पालन करने के लिए जो वहाँ पर दासियाँ होती हैं, जो लेडीज़ वहाँ पर खड़ी होती हैं, उनको बोलते हैं लेडी इन वेटिंग। सो जो ये फिलिपा डे रोइट थी ये क्वीन फिलिप की लेडी इन वेटिंग थी, उनके वहाँ पर वो सर्व करती थी।
सो, इनके बारे में और क्या था कि जो ये थी फिलिपा डे रोइट थी, इनकी जो सिस्टर थी, सिस्टर का नाम था कैथरीन। सो, ये जो सिस्टर थी इनकी, ये काफ़ी टाइम के लिए जो जॉन ऑफ गॉनेट है, जॉन ऑफ गॉनेट की मिस्ट्रेस थी और बाद में जो जॉन ऑफ गॉनेट थे उन्होंने कैथरीन से शादी कर ली थी। अब ये जो कैथरीन है, शादी के बाद ये जॉन ऑफ गॉनेट की थर्ड वाइफ बनी थी, तीसरी शादी की थी कैथरीन से इन्होंने। सो, जब जॉन ऑफ गॉनेट से कैथरीन की शादी होगी तो ऑटोमेटिकली अब जो चौसर थे, चौसर जॉन ऑफ गॉनेट के रिश्तेदार बन चुके थे। कैसे? आ, क्योंकि आ, जो फिलिप डे रोइट थी ये चौसर की वाइफ थी और फिलिप डे रोइट की सिस्टर कैथरीन, कैथरीन के हस्बैंड कौन थे? जॉन ऑफ गॉनेट थे। सो, अब इस तरह ये दोनों चौसर और जॉन ऑफ गॉनेट थे जो ये एक तरह से रिश्तेदार हो गए थे। सो, आगे क्या हुआ, थर्टीन आगे हम मूव करेंगे 1369 की तरफ। जो 1369 का टाइम आया था, 1369 में आ, जो जॉन ऑफ गॉनेट थे, जॉन ऑफ गॉनेट ने चौसर को बोला कि उनकी वाइफ की डेथ हो गई थी 1369 में, जॉन ऑफ गॉनेट की वाइफ की डेथ हो गई थी। उनकी वाइफ का नाम क्या था? ब्लैंच, डचेस ऑफ लैंकेस्टर भी उनको बोलते हैं। याद रखना है जॉन ऑफ गॉनेट की तीन शादियां हुई थी, उनमें से जॉन ऑफ गॉनेट की जो वाइफ थी ब्लैंच, जिनको डचेस ऑफ लैंकेस्टर भी बोला जाता है, डचेस ऑफ लैंकेस्टर की डेथ हो गई थी। सो उनकी डेथ के बाद जो जॉन ऑफ गॉनेट थे उन्होंने 1369 में चौसर को बोला कि ब्लैंच के याद में, ब्लैंच के मरने के बाद, मरने की याद में आप एक पोएम लिखो। किसके लिए पोएम लिखो? ब्लैंच के लिए एक पोएम लिखो ताकि उनके मरने पर ये पोएम रिसाइट की जा सके। सो, उसी चीज़ से प्रेरित होकर, उसी चीज़ को फॉलो करते हुए जो चौसर थे उन्होंने 1369 में एक पोएम लिखी। उस पोएम का नाम था the book of the duchess. ये आपने हमेशा याद रखना है। अगर आपके पास क्वेश्चन आए कि जो बुक ऑफ द डचेस है वो किसके लिए लिखी गई थी, तो आप, आपको हमेशा याद रखना है कि ये जो पोएम थी वो ब्लैंच के लिए या डचेस ऑफ लैंकेस्टर के लिए लिखी गई थी। किसके कहने पर लिखी गई थी? जॉन ऑफ गॉनेट के कहने पर ये पोएम लिखी गई थी। अब ड्यूरिंग द थर्टीन सेवेंटीज, 1370 में क्या हुआ, जो चौसर थे वो काफ़ी सारी उन्होंने जर्नीज के लिए वो अब्रोड गए, मतलब कि उन्होंने काफ़ी सारी जर्नीज पे वो गए, वो अब्रोड जाते थे डिप्लोमेटिक या फिर कमर्शियल मिशंस को लेकर। अब जब वो अब्रोड जाते थे उन्होंने वहाँ फ्रांस में काफ़ी विज़िट किया और इटली में विज़िट करना उन्होंने शुरू किया। एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको ध्यान में लेकर आना चाहूँगी आपके, अब तक जो आ, ये जो Chaucer थे वो ज़्यादातर कहाँ जाते थे? फ्रांस जाते थे। फ्रांस से ये बड़े इन्फ्लुएंस हुए। इनकी लाइफ को जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि तीन पार्ट्स में हम डिवाइड करेंगे। सबसे पहला जो पीरियड है वो frenchperiod होगा। frenchperiod इनका कब से शुरू होता है? 1359 से शुरू होता है, क्योंकि 1359 से ये फ्रांस जाना इन्होंने शुरू कर दिया था और वहीं से इन्फ्लुएंस होकर उनकी लाइफ का जो फर्स्ट पीरियड है, जिसको हम frenchperiod के नाम से जानते हैं, वो सॉरी वो तब से ही शुरू होता है। अब जब 1370 में जो Chaucer थे वो इटली गए, है ना, 1370 में वो कहाँ गए? इटली गए। तो इटली जाकर जब वो वापस आए तो वहाँ से उनका italianperiod शुरू होता है, जो कि उनकी लाइफ का सेकंड पीरियड है। ये बात आपने याद रखनी है कि 1370 में वो इटली गए थे, वहाँ से वापस आने के बाद ही उनकी लाइफ का जो सेकंड पीरियड है, italianperiod, वो शुरू होता है। एक चीज़ और क्लियर करूँगी कि ये जो इनकी लाइफ के पीरियड हैं, इनको किसी आ, मतलब इनको एग्जैक्टली इन्होंने डिवाइड नहीं किया हुआ कि 1370 से पहले का जो पीरियड है वो frenchperiod होगा, 1370 के बाद का जो पीरियड है वो italianperiod होगा। ये जस्ट एक आइडिया है क्योंकि 1370 के बाद वो इटली जाना उन्होंने शुरू कर दिया था और वहाँ से आने के बाद ही इटलर इटली से आने के बाद ही उन्होंने अपने काफ़ी सारे वर्क्स थे, जैसे कि the parliament of fowls, the legend of the good woman, ये सब वर्क्स उन्होंने लिखे थे। और ये सब वर्क उनके कौन से पीरियड में काउंट होते हैं? सेकंड पीरियड में, जो कि italianperiod है उनकी लाइफ का। सो, ऐसे ही आगे चलता रहा। आगे क्या है, in 1374 he was appointed he was appointed controller. 1347 में जो Chaucer थे उनको अपॉइंट किया गया as a controller, as a controller उनको अपॉइंट किया गया। उसके बाद क्या हुआ, in 1382 he made controller of taxes on wine and other goods. 1382 में उनको कंट्रोलर बना दिया गया किस चीज़ का, टैक्सेस ऑफ वाइन की। वाइन के ऊपर जो टैक्सेस लगते हैं और जो दूसरे अदर गुड्स हैं उनका कंट्रोलर उनको बना दिया गया। अब यहाँ से आपने एक चीज़ याद रखनी है कि उनको टैक्सेस ऑन वाइन का जो कंट्रोलर बनाया गया था, टैक्सेस ऑन वाइन वाइन का कंट्रोलर बनाने के पीछे एक और कारण क्या है कि जो Chaucer हैं वो पहले ही एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करते थे जो कि वाइन का व्यापार करती थी, वाइन का बिजनेस करती थी, ठीक है ना। सो ये चीज़ आपने माइंड में रखनी है। इसके ऊपर UGC NET के ने में पहले क्वेश्चंस भी आया हुआ है, पूछा गया है कि ये जो Chaucer हैं इनके फादर क्या काम करते थे। सो उनका आपका क्या आएगा कि वो एक विंटनरी थे।
ये चीज़ आपको याद रखनी है, वो एक वाइन मर्चेंट थे। सो, आगे हम मूव करते हैं। आगे क्या है कि around 1385 Chaucer lost all his offices and he moved to Kent, England. अब 1382 तक तो सब कुछ सही चलता रहा, बट 1385 में आकर जो चौसर थे, चौसर ने अपने जितने भी उनके पास डेजिग्नेशंस थी, जितने भी ऑफिसेज थे, वो सब उनसे छीन लिए गए। उनके पीछे कारण क्या था कि ये जो चौसर के जितने भी पैटर्न्स थे, जैसे कि जॉन ऑफ गॉनेट थे, इन सब की कुछ गड़बड़ी इन्होंने की थी। इनकी गड़बड़ी के कारण जो चौसर थे उनको भी अपने जो ऑफिसेज थे, अपने जो जितने भी डेजिग्नेशंस थी, उनसे रिज़ाइन करना पड़ा या उनको छोड़ना पड़ा। यहाँ पर एक और पॉइंट मैं आपको माइंड में आपके लेके आना चाहूँगी, वो क्या है कि इस टाइम तक आकर जो राजा थे वो कौन बन चुके थे, रिचर्ड टू बन चुके थे। क्योंकि जो एडवर्ड थ्री थे, एडवर्ड थ्री का टाइम पीरियड क्या था, 1312 से लेकर 1377। एडवर्ड थ्री का टाइम पीरियड क्या था हमारे पास, 1312 से लेकर 1377। ये जो था ये एडवर्ड थ्री का टाइम पीरियड था। एडवर्ड थ्री के टाइम पीरियड के बाद रिचर्ड टू को राजा बनाया गया था। सो, अब यहाँ से एक चीज़ और क्लियर होती है कि जो ये थे आ, चौसर थे, चौसर ने कितने किंग थे जिनके अंडर उन्होंने काम किया था। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जो चौसर थे उन्होंने थ्री किंग्स के अंडर काम किया है। जब जो चौसर थे उन्होंने काम करना शुरू किया उस टाइम पे जो राजा थे वो कौन थे, एडवर्ड थ्री थे। जब इनकी डेथ हुई उस टाइम पे जो राजा थे वो कौन थे, हेनरी फोर्थ थे। और जब मिडिल टाइम में जो राजा थे वो कौन थे, रिचर्ड टू थे। सो ये तीन किंग हैं, Edward three, Richard second and Henry fourth. ये तीन राजा के अंडर इन्होंने काम किया था। सो ये चीज़ आपने सबने माइंड में रखनी है। अब जब 1385 में आकर चौसर ने अप, चौसर ने आ, अपने सारे ऑफिसेज को खो दिया था, तो उसके बाद जो चौसर थे वो इंग्लैंड शिफ्ट हो गए थे। इंग्लैंड में एक प्लेस है केंट नाम का, तो केंट में जाकर जो चौसर थे वो सेटल्ड हो गए थे। सो उसके बाद क्या हुआ, in 1386 he was elected member of parliament for Kent. मतलब क्या हुआ कि 1386 में जब अब ये जो चौसर थे वो केंट इंग्लैंड जाकर शिफ्ट हो गए थे, वहाँ पर वो बस गए थे। सो 1386 में जो Chaucer थे उनको केंट की पार्लियामेंट का मेंबर इलेक्ट किया गया। वहाँ पर उनको एज अ मेंबर केंट की पार्लियामेंट का मेंबर बनाया गया। सो, उसके बाद क्या हुआ, एक साल बाद ही, उसके एक साल के बाद ही जो चौसर की वाइफ थी फिलिपा, उनकी डेथ हो गई थी। सो, उसके बाद in 1389 he made clerk of the king's work overseeing royal building project. 1389 में क्या हुआ, अब जो Chaucer थे उनको राजा का क्लर्क बना दिया गया और उनका काम क्या होता था कि जो रॉयल बिल्डिंग्स थी, जितनी भी रॉयल बिल्डिंग्स बनती थी उन सब का जो काम था वो किसको देखना होता था, चौसर को देखना होता था। सो, ये काम उन्होंने शुरू कर दिया, मतलब कि राजा के यहाँ पर एज अ क्लर्क उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। और ये कब इन्होंने शुरू किया था, 1389 में इन्होंने शुरू किया था। उसके बाद क्या हुआ कि कुछ टाइम के बाद ही जो चौसर थे, अब उनकी एज भी हो रही थी। एज होने के साथ साथ उन्होंने क्या किया, जब 1398 में उन्होंने अपने जितने भी आ, काम थे उन सबसे वो रिटायर्ड हो चुके थे। अब वो वेस्ट मिनिस्टर में शिफ्ट हो चुके थे। वेस्ट मिनिस्टर में उनका एक घर था, वहाँ वो शिफ्ट हो गए थे 1398 में। 1398 में वो वहाँ पर शिफ्ट हुए थे। वहाँ पर जब वो रह रहे थे, रहते हुए उसके दो साल के बाद ही 1400 में जो चौसर थी उनकी वेस्ट मिनिस्टर में डेथ हो गई थी और उनको वेस्ट मिनिस्टर में ही, वेस्ट मिनिस्टर एबे नाम का प्लेस है, वहाँ पर उनको बरी किया गया था। और ये जो वेस्ट मिनिस्टर एबे है आज के टाइम में हम इसको पोइट्स कॉर्नर के नाम से जानते हैं। सो Chaucer थे वो पहले ऐसे पोइट थे, पहले ऐसे राइटर थे जिनको वेस्ट मिनिस्टर एबे में बरी किया गया था। ये इनकी लाइफ के बारे में था जितना भी मैंने आपको बताया है। इनकी बर्थ से लेकर इनकी डेथ तक का जितना भी टाइम पीरियड था वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इनमें इतना अगर आप माइंड में रखोगे जो जो पॉइंट मैंने आपको बताए हैं वो नेट नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इनफ है। सो, आगे मैंने आपको जैसे बताया था कि three period of Chaucer's life, कि चौसर की जो लाइफ है उसको थ्री पीरियड्स में डिवाइड किया गया है। सबसे फर्स्ट जो हमारा पीरियड है वो कौन सा है, frenchperiod है हमारा। सबसे पहले पीरियड कौन सा है, frenchperiod. सो, ये याद रखना है क्योंकि सबसे पहले जो Chaucer थे उन्होंने कहाँ जाना शुरू किया था, फ्रांस जाना शुरू किया था। सो, सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस वो अपने फर्स्ट पीरियड में सिर्फ फ्रांस से हुए थे, फ्रेंच लैंग्वेज से वो इन्फ्लुएंस हुए थे, फ्रांस में जो लोगों का रहन सहन था उनसे सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे। सो, इस पीरियड में उन्होंने एक वर्क लिखा था जिसका नाम क्या था, बुक ऑफ द डचेस, जो मैं आपको पीछे भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि जॉन ऑफ गॉनेट के कहने पर उन्होंने बुक ऑफ डचेस लिखा था, जो कि किनके मरने के याद में लिखा गया था, ब्लैंच, जो कि डचेस ऑफ लैनकेस्टर थी, उनकी याद में ये वर्क लिखा गया था। सो, उन्होंने और क्या किया था, एक बुक थी Roman de la Rose नाम की, इस बुक को भी उन्होंने ट्रांसलेट किया था। French लैंग्वेज में लिखी हुई ये बुक थी Roman de la Rose, ये French में लिखी हुई थी। तो ये जो Chaucer थे इन्होंने इस बुक को ट्रांसलेट English में ट्रांसलेट करने की सोची और उन्होंने अभी इस बुक को कंप्लीट नहीं किया था, ये इन्होंने सिर्फ आधी ही ट्रांसलेट की है। सो ये जो दो वर्क थे ये इनके फर्स्ट पीरियड में काउंट होते हैं। फर्स्ट पीरियड में इन्होंने इतना ही काम किया था। तब उनका सेकंड पीरियड शुरू हो जाता है। सेकंड पीरियड को हम आ, किस नाम से जानते हैं, italianperiod के नाम से जानते हैं। सो italianperiod जैसे कि थर्टीन फोर्टी, थर्टीन सेवेंटी में जो Chaucer थे वो इटली से वापस आए थे, उसके बाद आकर उन्होंने वर्क लिखना शुरू किया था। सो, अब क्या हुआ था, जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था कि his works modelled on Dante and Boccaccio, कि जो Chaucer हैं, Chaucer के जो वर्क हैं वो दांते और बोकेशियो के वर्क्स से बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए हैं। Chaucer के वर्क्स में दांते और बोकेशियो से कुछ एक ऐसे वर्क्स हैं जहाँ पर बोकेशियो से तो डायरेक्ट पैसेजेस भी उठाकर इन्होंने लिखे हुए हैं। सो, अगर आपको पूछा जाए कि जो Chaucer है, Chaucer के वर्क का सोर्स क्या है, सो अगर आपके माइंड में कुछ भी नहीं आ रहा, कुछ भी आपको नहीं पता, सो आपने दांते और बोकेशियो का ऑप्शन, ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये अपने टाइम में दांते बोकेशियो से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे। एक और राइटर है Ovid, O V I D, Ovid से भी ये बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे अपने frenchperiod में। सो वो चीज़ आप याद रख सकते हो। सो, इस टाइम में इन्होंने कौन-कौन से वर्क लिखे थे वो मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि Annelida and Arcite. Annelida and Arcite एक वर्क था जो इन्होंने अपने italianperiod में लिखा था। नेक्स्ट इनका क्या था, the parliament of fowls. Third इनका वर्क था Troilus and Cressida, Troilus and Cresside. ये चीज़ आपको याद रखनी है, मैंने ब्रैकेट में आपको दिया भी है अडेप्टेड फ्रॉम बोकेशियो, कि ये जो वर्क है ट्रॉयलस एंड क्रेसिडे ये इन्होंने कहाँ से अडेप्ट किया है, बोकेशियो से अडेप्ट किया है। सो, आगे इनके इस पीरियड में और कौन-कौन से वर्क हैं, the house of fame, the legend of good women. So ये सारे जो वर्क हैं ये इनके सेकंड पीरियड में काउंट किए जाएंगे। इस पीरियड का नाम है italianperiod. सो एक बार फिर से हम जो वर्क हैं वो देखते हैं, Annelida and Arcite, parliament of fowls, Troilus and Cressida, The House of Fame and the Legend of the Good Woman. ये इनका सेकंड पीरियड था। अब हम इनके थर्ड पीरियड की तरफ मूव करते हैं। जो थर्ड पीरियड था वो कौन सा पीरियड था? englishperiod. अब जब वो जाकर इंग्लैंड में सेटल्ड हो गए थे, वहाँ रहने के बाद ये जो पीरियड था ये इनका था englishperiod. सो इस पीरियड की जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वर्क था वो कौन सा था? The canterburytale. इस टाइम पीरियड तक आते आते जो चौसर थे उनका जो वर्क थे वो बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी उनमें आ गई थी, उनकी राइटिंग में बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी आ गई थी, उनकी एक अच्छी पकड़ बन चुकी थी। सो, इसीलिए लास्ट पीरियड में आकर इन्होंने द canterburytales लिखा था। और जैसा कि आपको पता होगा चौसर का ये सबसे ज़्यादा फेमस वर्क है। आगे क्या है, मैंने नोट लिखा है। नोट में क्या है, for the general idea of the tales Chaucer indebted to Boccaccio, कि इस द canterburytale में जो टेल्स इन्होंने ली गई हैं उनका कहीं ना कहीं आइडिया उनको कहाँ से मिला था, बोकैशियो से मिला था। सो बोकैशियो से ही canterburytale का आइडिया इनको मिला। सो अगर आपको बोला क्वेश्चन पूछा जाए कि जो canterburytale है उसका सोर्स क्या है, सो वो सोर्स बोकैशियो है और साथ में कुछ और सोर्स भी हैं उनके, वो जब हम करेंगे canterburytale तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। सो बोकैशियो भी इसका एक सोर्स है। सो आगे क्या था, इस पीरियड में उन्होंने कुछ शॉर्ट पोएम भी लिखी थी, जैसे कि द लैक ऑफ स्टेडफास्टनेस। एक तो ये वर्क है द लैक ऑफ स्टेडफास्टनेस, एक है Complaint of Chaucer to his empty purse. ये जो वर्क है ये एक छोटी पोएम है, बट इसका पहले क्वेश्चन भी आ चुका है कि आ, कौन सा ऐसा वर्क है जहाँ पर जो चौसर हैं वो पैसे के लिए कंप्लेन कर रहे हैं। सो वो वर्क कौन सा है, Complaint of Chaucer to his empty purse. ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। आज की जो वीडियो है उसमें हम सिर्फ इतना ही कवर करेंगे, इससे ज़्यादा मेरे को नहीं लगता कि चौसर की लाइफ के बारे में हमें कुछ जानना चाहिए। बाकी जो आ, आगे इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स होंगे उनके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी, और जो इनका सबसे इम्पोर्टेंट वर्क है जिसका नाम है द canterburytale, वो तो अलग से ही एक वीडियो बनेगी। canterburytale पे एक अलग से वीडियो बनेगी। और बाकी के जो वर्क मैं अभी आपको बता के हटी हूँ, जैसे बुक ऑफ डचेस हो गए, Anelida and Arcite, Parliament of Fowls, ये जितने भी वर्क्स हैं इनके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। इनकी थोड़ी थोड़ी समरी मैं आपको बताऊंगी, इनकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें होंगी वो मैं आपको कवर करा दूंगी। और एक वीडियो चौसर के ऊपर बनेगी जिसमें कि हम चौसर की राइटिंग स्टाइल को डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो चौसर ने अपनी राइटिंग स्टाइल में यूज़ की हैं, कौन सी उनकी लैंग्वेज थी, लिंग्विस्टिक इम्पोर्टेंस क्या थी, लिटरेरी इम्पोर्टेंस क्या थी, वो सब चीज़ें हम एक वीडियो में अलग से डिस्कस कर लेंगे। और एक होगी डिफरेंट क्रिटिक्स ने और डिफरेंट राइटर्स ने चौसर के बारे में क्या बोला है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन भी UGC NET में काफ़ी बारी पूछे जा चुके हैं। ये जो हमारे SET के पेपर होते हैं, पीटेट हो गया, एच टेट हो गया, इन पेपर्स में भी ये क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। सो इनको भी हम डिटेल में कवर करेंगे। So this is all for today's video guys. If you like the video then please go and like, share and subscribe, and if you have any doubt you can ask me in the comment section below, and thank you so much for giving me your precious time.